नमस्कार, आप देख रहे हैं digital help with DC YouTube channel और आज हम बात करने हैं करने वाले हैं प्रारंभिक शिक्षा विभाग राजस्थान सरकार की ओर से बीएसटीसी कोर्स के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। इसी के माध्यम से आप ग्रेड थर्ड लेवल फर्स्ट के टीचर बन सकते हैं। इसी के मार्फत ये डिग्री अगर आपके पास है तो लेवल फर्स्ट के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। इसके लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए, उसके बाद में आप इसे कर सकते हो। इसके लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। अगर बात करें Pre D El.ed examination 2020 प्रारंभिक शिक्षा में डिप्लोमा है, ये प्रवेश परीक्षा होगी 2020 के लिए, उसके लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं और ऑनलाइन आवेदन के लिए आपकी ये तिथियां रखी गई है और इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसका ऑनलाइन आवेदन आपको कैसे करना है। तो सबसे पहले इसको समझ लें कि पंद्रह पंद्रह जून 2020 से ये स्टार्ट हो गए हैं और उसके बाद में इसकी लास्ट डेट है फीस डिपॉजिट करने की 15 जुलाई और लास्ट डेट है फिलिंग online Application 17 जुलाई और डेट ऑफ एग्जामिनेशन है 30 अगस्त। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हो। और अब हम बात करते हैं मुद्दे की कि इसको आप ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकोगे। तो आपको सबसे पहले इस वेबसाइट को खोलना है Pre D E L E D dot com, ठीक है। उसके बाद में ये साइट आपके सामने खुल जाएगी। यहाँ पे आप इसको नीचे स्क्रॉल करोगे, स्क्रॉल कर, स्क्रॉल करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा फॉर कैंडिडेट, इसके नीचे आपको दिखाई दे रहा है रजिस्ट्रेशन न्यू कैंडिडेट, इस पर आपको कर देना है क्लिक। यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा और अब आपको रजिस्ट्रेशन के लिए ज़रूरी है आपका नाम, फादर का नाम, मदर का नाम, आपकी मोबाइल नंबर, आपकी ईमेल आईडी और आपकी डेट ऑफ बर्थ। ये आपके पास एक चीज़ को हमेशा सुनिश्चित करना है कि जो मोबाइल नंबर आप इसमें दे रहे हो वो चालू मोबाइल होना चाहिए, मतलब वो ऑन होना चाहिए, यानी कि वो इस कंडीशन में हो कि कोई भी कम्युनिकेशन हो तो वो आसानी से हो सके। तो इसलिए अपने खुद के नंबर ऐसे दें जो चालू हो। तो ऐसी स्थिति में आप इसको फिल कर दीजिए। तो मैं सबसे पहले इसको फिल करता हूँ, फिर आगे बढ़ते हैं, आगे की प्रोसेस जानते हैं। नाम की सारी फॉर्मेलिटीज़ ऊपर कर दी गई है, जिसमें आपका नाम, पिता का नाम, माता का नाम, आपकी जन्मतिथि, आपके मोबाइल नंबर और आपकी ईमेल आईडी, ये सारे के सारे आपको यहाँ पर लिखने हैं। और लिखने के बाद में आपको यहाँ पर एक सबमिट नामक बटन दिखाई दे रहा होगा, इस पर कर देना है आपको क्लिक। अब आपसे ये पूछते हैं कि ये आपने जो सारी डिटेल्स डाली है क्या ये सही है या नहीं है। इसको कंफर्म करने के लिए आप कंफर्म पर क्लिक कर दीजिए।
Sign up OTP, OTP send successfully. अब साइन अप होने के लिए हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को हम यहाँ पर एंटर कर देंगे। ओके कर दिया और ओटीपी आ जाएगा आप थोड़ी देर में, इसको हम कर लेंगे। ओटीपी आ चुका है, इसको देखते हैं क्या है ओटीपी में। तो ये आ गया ओटीपी और ओटीपी आने के बाद में ये सात डिजिट का आपके पास एक ओटीपी आएगा जिसकी वैधता एक घंटे की होगी, यानी साठ मिनट की होगी। और इसको आप कर दीजिए वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक। उसके बाद में ये लिखा हुआ आ गया कि वेरीफाई ओटीपी हो चुका है ये, congratulation your application ID and password has been sent to mobile number, ये जो दिए हुए log in to complete your application form. अब आपके जो आईडी और पासवर्ड है ये आपको अपने मोबाइल पर मैसेज के द्वारा और ईमेल आईडी पर मेल के द्वारा भेज दिए गए।